RCM Alovera juice के वैसे तो कई सारे औषधीय गुण हैं जो आपकी बाहरी और आंतरिक सेहत को निखारने का काम करते हैं, यानी कि आपके शरीर में मौजूद गंभीर रोगों को भी यह दूर करने का काम करता है। साथ ही साथ यह आपकी त्वचा और बालों के लिए भी लाभदायक होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Miss Bairagi health and beauty channel पर। मैं हूं शालू और आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूं आपके लिए RCM Alovera juice के बारे में बहुत ही खास जानकारी। इसका उपयोग आपको किस तरह से करना चाहिए और यह किन बीमारियों में लाभदायक होता है, तो आइए जानते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो हमेशा मिलती रहे। RCM Alovera juice 100% एलोवेरा के प्लांट से प्राप्त करके तैयार किया गया है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का काम करता है, जिससे कि बीमारियां हमारे शरीर से और हमसे दूर ही रहती हैं। यानी कि एलोवेरा जूस हमारे शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। एलोवेरा पेट से जुड़ी सभी प्रकार की बीमारियों को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है, जैसे कब्ज, गैस, एसिडिटी, पाचन की कमजोरी। साथ ही साथ एलोवेरा जूस आपकी भूख को बढ़ाने का भी काम करता है। एलोवेरा जूस हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करने का भी काम करता है, यानी कि यह हमारे रक्त में मौजूद अशुद्धियों को शरीर से बाहर निकालने का काम करता है, जिससे कि कई सारे गंभीर रोगों का खतरा बहुत हद तक कम होता है। जब हमारा रक्त साफ होगा तो हमें त्वचा से संबंधित समस्याएं भी बहुत ही कम से कम होंगी, क्योंकि त्वचा से संबंधित रोग ज़्यादा से ज़्यादा हमारे रक्त की खराबी, खून की खराबी के कारण ही होती है। तो ऐसे में भी आप एलोवेरा जूस का सेवन कर सकते हैं। यह त्वचा से संबंधित रोग जैसे एक्जिमा, सोराइसिस, त्वचा पर बहुत ही ज़्यादा सूजन या किसी प्रकार की खुजली होना, या हो सकता है कि आपके चेहरे पर बहुत ही ज़्यादा पिंपल्स या दाग धब्बे होते हैं, तो ऐसे में भी आप एलोवेरा जूस का सेवन कर सकते हैं। यह त्वचा से संबंधित सभी प्रकार की बीमारियों को दूर करने में गुणकारी होता है। एलोवेरा के वैसे तो कई सारे फ़ायदे होते हैं जो न सिर्फ हमारी आंतरिक सेहत के लिए लाभदायक होता है, बल्कि यह हमारी बाहरी सेहत के लिए बाहरी सुंदरता को निखारने में भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक माना जाता है। यदि आप त्वचा और बालों से जुड़ी समस्या से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं तो ऐसे में आप एलोवेरा जूस का सेवन कर सकते हैं। RCM Alovera juice को आप किसी भी RCM स्टोर से परचेस कर सकते हैं। यदि आप इसे ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे दे रखा है, आप इसे वहां से क्लिक करके भी परचेस कर सकते हैं। एलोवेरा जूस का सेवन आप सुबह खाली पेट 20 से 30 एम एल एक से आधे गिलास में मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आप इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आप इसका सेवन सुबह खाली पेट ही करें, या आप चाहें तो इसका सेवन आप दिन में दो बार भी कर सकते हैं। RCM Alovera juice के बारे में यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि यह जानकारी आपके साथ सभी को मिल सके। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको सेहत से जुड़ी ऐसी ही जानकारी हमेशा और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।